हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत है Rangoli Rasoi में। आज मैं बाज़ार जैसी परफेक्ट ब्रेड पकौड़ा बनाना बताऊंगी। तो कैसे बनाते हैं और क्या क्या सामग्री है। ये मैंने ब्रेड लिया है और ये मैंने आलू को बॉईल करके इसका छिलका निकाल के रख लिया है। और ये कटी हुई धनिया पत्ता है, वो पत्ता गोभी है, मैंने उसको इस तरह से काट लिया है। और दो मैंने प्याज लिया है, उसको भी मैंने काट लिया है। और करीब मैंने तीन टमाटर लिया है, उसको भी इस तरह से मैंने काट लिया है। और ये हरी मिर्च और लहसुन, इसको मैंने चॉप कर लिया है। और ये बेसन है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ब्रेड पकौड़े के मसाले बना लेते हैं। आलू को देखिए हम इस तरह से चॉप कर लेंगे अच्छी तरह से। और मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। कढ़ाई बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब इसमें ऑयल डालेंगे और खड़ा जीरा। देखिए जीरा अच्छी तरह से चटक चुका है। अब इसमें हरी मिर्च और लहसुन का जो मैंने चॉप किया था उसको इसमें ऐड कर देंगे और इसको हल्का भूनेंगे, ज़्यादा नहीं। देखिए, और इसमें अब थोड़ा सा हल्दी ऐड करेंगे और फिर कटी हुई धनिया पत्ता, उसके बाद चॉप किया हुआ आलू, इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे। इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। तो चलिए इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो चलिए अब हम बेसन को घोल लेते हैं। हम एक बर्तन में बेसन को ऐड करेंगे। इन सभी में आप मसाला ऐड कर देंगे। थोड़ी सी मैंने काली मिर्च पाउडर लिया है और थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च पाउडर ली है, आधी छोटी चम्मच, और आधी छोटी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है और स्वाद अनुसार नमक। अब पानी डाल के इसका एक अच्छा बैटर बना के तैयार कर लेंगे इस तरह से। देखिए एकदम बहुत अच्छी बैटर बन के बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब अगले प्रोसेस में चलते हैं। देखिए ब्रेड को हम इस तरह से अब कट कर लेंगे।
और उसके बाद ये जो मैंने आलू का मसाला बनाया है इसको इसमें लगा के इस तरह से रख लेंगे सभी को। देखिए सभी को मैंने रेडी कर लिया है। चलिए अब अगले प्रोसेस में चलते हैं। अब हम पैन को गर्म होने के लिए रख देंगे और अब इसमें हम ऑयल डालेंगे। तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है। देखिए ब्रेड को हम इसमें इस तरह से भिगो लेंगे। फिर उसके बाद इसमें हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। अब इसको हम पलट लेंगे, दूसरे साइड से भी अच्छी तरह से हम पका लेंगे। देखिए दोनों साइड से एकदम गोल्डन हो चुका है। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। देखिए मैंने निकाल लिया है। तो चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। ब्रेड को हम इस तरह से कर लेंगे। देखिए, और इसमें हम सबसे पहले हरी चटनी लगा लेंगे, उसके बाद टमाटो केचप, उसके बाद पत्ता गोभी, प्याज, टमाटर और हरी चटनी, टमाटो केचप। देखिए इसको मैंने सजा लिया। इसी तरह और सभी को हम सजा लेंगे। देखिए मैंने सर्व कर लिया है। अगर ये ब्रेड पकौड़ी की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बगल में बेल आइकन है उसको दबाना ना भूलें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे। Thanks for watching.